और देखिए IAS Pawan Arora की नई पारी अब मीडिया से शुरू की नई पारी उन्होंने First india के CEO एंड मैनेजिंग एडिटर वो बने हैं। CEO एंड मैनेजिंग एडिटर के रूप में उन्होंने कमान संभाली है। First india अखबार की भी कमान उन्होंने संभाली है। ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। चैनल के सीएमडी एवं editor in chief doctor Jagdish Chandra मौजूद। First india अखबार के ऑफिस की ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। First India चैनल के ऑफिस के बाद अब अखबार के ऑफिस पहुंचे हैं pawan arora. और तस्वीर आपको First India चैनल अखबार के ऑफिस की दिखा रहे हैं। जगदीश चंद्र इसमें मौजूद हैं और साथ ही साथ आप देखिए एक नया जोश टीम में नजर आ रहा है। First india अखबार में आयोजित कार्यक्रम में शिरकत वो कर रहे हैं। First india परिवार ने pawan arora का स्वागत किया है। चैनल के दफ्तर भी पहुंचे थे वो इससे पहले और इसके बाद अब First india अखबार के दफ्तर वो पहुंचे हैं और यहां पर देखिए बुके भेंट कर उनका स्वागत किया जा रहा है। pawan arora का हाउसिंग बोर्ड में शानदार कार्यकाल रहा है, लेकिन नई पारी की शुरुआत उन्होंने की है। नए सफर पर pawan arora हाउसिंग बोर्ड को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्होंने पहचान जो दिलाई है उसकी तारीफ लगातार होती रही है, लेकिन अब नई पारी की शुरुआत नए अंदाज में pawan arora नजर आने वाले हैं। और जिस तरह से उन्होंने First india परिवार के सदस्यों से कहा कि साथ की जरूरत है और साथ हमेशा यूं ही बना रहे तो नित नए आयाम हम स्थापित करते रहेंगे और, और नई बुलंदियों को हासिल करेंगे। लेकिन फिलहाल ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं First india अखबार दफ्तर की ये तस्वीर, जहां पर ऑफिस के सभी लोग मौजूद। विजिट First india अखबार दफ्तर का वो कर रहे हैं और जब पहुंचे तो किस तरह से गर्मजोशी के साथ टीम ने उनका स्वागत किया। विजिट First india अखबार दफ्तर का वो कर रहे हैं। First india अखबार की भी उन्होंने कमान संभाली है। चैनल के सीएमडी एवं editor in chief doctor Jagdish Chandra भी मौजूद हैं उनके साथ में। अनीता हाडा समेत तमाम लोग इस वक्त मौजूद हैं। अभी First india अखबार के दफ्तर का विजिट pawan arora कर रहे हैं। सभी साथियों से मुलाकात और सभी का जोश हाई है। एक नए अंदाज के साथ pawan arora नजर आने वाले हैं। और जिस तरीके से हाउसिंग बोर्ड की अगर बात की जाए तो हाउसिंग बोर्ड को नई ऊंचाइयों पर, नई बुलंदियों पर वो लेकर गए। इसी तरह से नए सफर की शुरुआत उसी कलेवर के साथ, उसी जोश के साथ उन्होंने आज की है।
और खास बात यह भी उनकी कही जाती है कि टीम को साथ लेकर चलने में वो विश्वास रखते हैं और जिस तरह से आज विदाई समारोह में उन्होंने कहा भी था कि जो उपलब्धियां मैंने हासिल की है वो सिर्फ मेरी नहीं बल्कि आप सभी की उपलब्धियां हैं, क्योंकि ये टीम वर्क है। और याद है हमें वो समय जब हाउसिंग बोर्ड की सराहना हो रही थी, उस समय भी जब टीम को शाबाशी वो दे रहे थे तो यही उनकी तरफ से कहा गया था कि ये जीत हम सभी की है, हम सभी के कार्य की है, क्योंकि ये कार्य सिर्फ एक का नहीं बल्कि पूरी टीम का होता है। और यही उनकी खासियत है कि टीम को साथ लेकर वो चलते हैं। फिलहाल विजिट फर्स्ट इंडिया अखबार के दफ्तर का वो कर रहे हैं। सभी ने गर्मजोशी के साथ उनका स्वागत किया। हाउसिंग बोर्ड को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उन्होंने जिस तरह से पहचान दिलाई है वो स्वर्णिम अक्षरों में दर्ज है और जिसका जिक्र मुख्यमंत्री तक ने किया है। तमाम बड़े प्रोजेक्ट जिस तरह से उन्होंने काम किया, कम समय में उन प्रोजेक्ट को पूरा किया। हाल ही में विधायकों के आवास का जो प्रोजेक्ट था, मुख्यमंत्री ने तारीफ भी की थी कि कम समय में बेहतर तरीके से और जल्दी उन्होंने काम ये खत्म किया और लोकार्पण भी हो गया। और हाउसिंग बोर्ड जो एक समय बंद होने के कगार पर था, या यूं कहें कि बंद करने की तैयारी थी, लेकिन जिस तरह से उसे पुनर्विकसित किया pawan arora ने, पुनर्जीवित किया, उसकी तारीफ हमेशा होती रहेगी। और ये देखिए, फर्स्ट इंडिया अखबार के CMD, CEO and managing editor Pawan Arora, जिन्होंने कार्यभार संभाल लिया है, ये तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। गौरव का पल पूरी टीम के लिए, सभी सदस्यों के लिए, सभी परिवार में खुशी किस तरह से है। बुके भेंट कर उनका स्वागत किया गया है और कार्यभार उन्होंने संभाल लिया है। तो नई पारी की शुरुआत pawan arora की। और आप देख रहे हैं किस तरीके से जोश पूरी टीम में नजर आ रहा है। तो कई मुकाम हासिल करने के बाद एक नए सफर पर pawan arora हैं। मीडिया से अब उन्होंने नई पारी की शुरुआत कर दी है। फर्स्ट इंडिया के CEO एंड मैनेजिंग एडिटर की कमान वो संभाल चुके हैं। साथ ही साथ अभी जो आप तस्वीर देख रहे हैं, फर्स्ट इंडिया अखबार दफ्तर की ये तस्वीर है। फर्स्ट इंडिया अखबार के CEO एंड मैनेजिंग एडिटर के रूप में भी उन्होंने कमान संभाल ली है। साथ में आप देख रहे हैं चैनल के CMD and editor in chief doctor Jagdish Chandra, उनकी भी मौजूदगी। फर्स्ट इंडिया अखबार में कार्यक्रम में शिरकत वो कर रहे हैं और आप देख रहे हैं पूरा परिवार फर्स्ट इंडिया अखबार का मौजूद और सभी से मुलाकात वो करते हुए एक नई ऊर्जा का संचार सभी सदस्यों में, सकारात्मकता का माहौल और जिस तरीके से एक्टिवनेस के साथ वो कार्य करते हैं, लगातार उसकी सराहना होती रही है। सभी सदस्यों से मुलाकात करने pawan arora पहुंचे, कार्यभार वो संभाल चुके हैं और अब केक कटिंग के साथ गर्मजोशी से स्वागत उनका। तो देखिए, इससे पहले First India News के दफ्तर वो आए थे, पूरी टीम में ऊर्जा का संचार जिस तरीके से देखा गया, काफी खुश वो भी नजर आए और कहा यह भी था उन्होंने कि सभी के साथ मिलकर बेहतर कार्य हमें करना है और बुलंदियों तक और बुलंदियों पर First India News को ले जाना है।
आज हमारे लिए it's just not a proud moment but a very glorious moment कि जो हमारे जो बाजुओं का जो जोर था वो आज डबल हो चुका है।
चलिए, क्या कुछ कहा जा रहा है वो सुन लेते हैं।
बड़े चाव से आपने ये पेपर शुरू किया था and we are so proud that now under Pawan sir's guidance the paper will be going ahead. आप क्या कहेंगे, because today I am sure जितना प्राउड हम फील कर रहे हैं उससे डबल प्राउड आज आप फील कर रहे हैं।
<laughs> खुशी की बात है कि अखबार में वैल्यू एडिशन हुआ है आज। pawan arora जो बहुत ही एक्सेप्शनली कॉम्पिटेंट और समझदार व्यक्ति हैं, उन्होंने आज यहाँ CEO और मैनेजिंग एडिटर का पद संभाला है। मैं उन्हें उन्हें शुभकामनाएं देता हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि पत्रकारिता से सीधे तो नहीं जुड़े रहे, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से पत्रकारिता से भी लंबे समय से जुड़े रहे हैं और बहुत ही मौलिक विचारों के व्यक्ति हैं। आप देखेंगे अगले एक दो महीने में किस प्रकार के चेंजेस आपको अखबार में देखने को मिलेंगे, स्ट्रक्चरली भी और अदरवाइज़ नए नए प्रयोग के नए नए प्रयोग की दृष्टि से भी। कुल मिला के आज एक बड़ा दिन है अखबार के लिए। संयोग की बात है कि पाँच साल पहले जब दफ्तर बना था तो इसका डिज़ाइन उन्होंने किया था। ये सोचा नहीं था कि एक दिन इस कुर्सी पे ही बैठेंगे, जिस कुर्सी को खरीद के लाए थे हमारे लिए, आज इस कुर्सी पे बैठेंगे। ठीक है ना, हम सब तो हैं ही as a friend, philosopher and guide, लेकिन सारा काम इनको देखना है, चैनल का काम भी देखेंगे। और मुझे आशा है कि अखबार में एक नई दिशा आएगी, एक ताज़ी हवा का झोंका जिसे कहते हैं मौनी, तुम्हें अखबार में देखने को मिलेगा। तो दो शब्द मौनी और फिर मैडम।
हाँ,
अ, जैसा कि न्यूज़ मैंने देखते ही अनीता मैम को कॉल करा एंड मैं बिल्कुल मैम के बात से सहमत हूँ कि एक और एक ग्यारह है अब। तो, अ, sir welcome you and of course JC sir is any time there with us and, uh, अच्छा है आपसे हम और नई चीज़ें सीखेंगे, सर से भी हमने बहुत कुछ सीखा। बहुत बहुत शुभकामनाएं सर।
इसमें ये है कि ये डबल इंजन या एक और एक ग्यारह की बात जो करते हैं ना हम लोग जो है, तो ये एक ही ग्यारह हैं। हाँ हाँ, ठीक है। दूसरा एक है ना साइलेंट है, केवल क्राइसिस के समय वो खड़ा होता है दूसरा व्यक्ति जो है, इन वे जो है, हैं? और सब अच्छा है। हाँ, तो कौन आप बोलो कुछ? अच्छा, हाँ हाँ हाँ, मनोज है, हाँ
बस बहुत बहुत बधाई सर। और आप इसके बाद मतलब ये एक नई शुरुआत है और आपकी भी है और अखबार की भी है, और हम शुभकामनाएं आपके साथ हैं सर। धन्यवाद।
हाँ, मनोज भाई।
कोई नहीं। I, uh, warmly welcome Pawan ji here. And जो फर्स्ट इंडिया अखबार है, जो मैंने बाहर से देखा है, मैंने दिल्ली के नज़रों से देखा है, बॉम्बे के नज़रों से देखा है, ये ओपिनियटेड मेकर अखबार है जो हुज ऑफ, ऑफ द इंडस्ट्री इसको पढ़ते हैं। और मेरा मानना है कि जो पवन जी के नेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग है to understand things is brilliant. मेरी जितनी भी उनके साथ इंटरेक्शन हुआ है अभी तक, तो I, I, I can tell all of you that कि you got a brilliant editor today standing in front of us. तो ये मैंने जैसे कहा कि ये गेम चेंजिंग मोमेंट है Rajasthan के लिए और पूरे इंडिया के लिए। तो मैं आपका स्वागत करता हूँ पवन जी।
मैं भी, अ, आपका स्वागत करता हूँ सबकी तरफ से। हालांकि आशीर्वाद तो पिछले पंद्रह साल से मिलता रहा है, एक नई तरीके से आपसे जुड़ना हुआ है। और अभी जब आप चैनल में कहा था कि आप मित्रों को अपने परिवार में कहते हैं कि आप 50% और ज़्यादा इनसे, तो मुझे याद है कि जब हम न्यूज़ 18 कन्नड़ को लॉन्च कर रहे थे तो वहाँ, हाँ, सिद्धरमैया आए थे, आप भी वहाँ पे थे। तो उस समय सिद्धरमैया को आपने कहा था कि ये मेरे से 50% और है, मतलब अब 150% कॉम्पिटेंट व्यक्ति के साथ हमें काम करने का मौका मिलेगा। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत धन्यवाद।
Okay, and I think, uh, on behalf of each one of us at First India, sir, uh, it is my pleasure to welcome you to this newspaper, which was started as a dream by JC sir. And, uh, we have actually changed how an English newspaper is viewed in Rajasthan and across India. And, uh, like sir says, today we print from Jaipur, but we are not an opinion maker just in Jaipur. We are seen across the corridors of the North Block and the South Block.
Questions that were raised initially about petty things like the font size and the design to the number of copies that are printed. We stood steadfast without fudging a single number. And we have proved that the First India English Daily, printed only from Jaipur, is an opinion maker across India. And we have proven that the numbers count in the love of our readers. And they will find us anywhere, on the PDF, on the website, on the social media, if they do not find the hard copies. Because only if you are featured in the First India do you become a pastry celebrity, or do you count as a bureaucrat or as a minister. And today we look forward, sir, under your official guidance. We've always had your unofficial guidance. Today we look forward for your official guidance. And I'm sure that as we step into the fact that we have the elections in Rajasthan now and the elections for the Lok Sabha next year, we will spread our wings even far and wider than what we have done now. And, uh, once again, I think as a team, JC sir, we thank you for this. Thank you so much.
एक कंपनी के डायरेक्टर वीरेंद्र चौधरी जी ने भी शुभकामनाएं भेजी। वो चैनल में थे, आना चाहते थे, किसी फैमिली फंक्शन में लेट हो गए। उनकी तरफ से भी आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। आप
<laughs> बहुत ही अभिभूत करने वाला दृश्य है। <laughs> और मैंने कभी नहीं सोचा था कि आपके हाथ से इस ढंग से मुझे इस कुर्सी पे बैठने का मौका मिलेगा। और ये अखबार तो मेरे देखते देखते ही बना है, क्योंकि आपका जो भी मीडिया करियर है वो तो बहुत पुराना लंबा है, लेकिन इस अखबार के शुरू करते समय मैं काफ़ी नज़दीक से जुड़ा हुआ था। जैसा भी कहा, इस ऑफिस को सिलेक्ट करने में, इस लोकेशन को सिलेक्ट करने में और इसको डिज़ाइन करने में काफ़ी उसमें एडवाइजरी रोल रहा था। और जहाँ तक परफॉर्मेंस की बात है तो मैं ऑलरेडी ये मानता हूँ कि ये अखबार अपने आप में एक अनूठा अखबार है। किसी भी अंग्रेज़ी अखबार की इतनी रीच मैंने नहीं देखी। ये इसलिए नहीं कि ये अपना अखबार है या मैं इसमें आ गया हूँ, लेकिन इतनी रीच मैंने नहीं देखी। सारे हु इज़ हु जो भी हैं, चाहे वो Rajasthan के हैं चाहे वो कंट्री के हैं। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। मैं किसी विदेश यात्रा से नई दिल्ली एयरपोर्ट पे आया था और रात को दो ढाई बजे उतरे थे। सुबह की फ़्लाइट के लिए वहीं बैठ के इंतज़ार कर रहे थे वीआईपी लाउंज में। तो वहाँ करीब करीब चार बजे होंगे सुबह के, और वो अखबारों का ढेर लेकर के भागता हुआ आया और वो इतना मोटिवेटेड था, वो हॉकर या जो भी सप्लायर था, कि ये सब आ गया हमारा First India. मतलब वो मेरे हाथ में देना चाहता था कि ये गलती से कोई दूसरा अखबार नहीं पढ़ ले आदमी। तो ये जो चीज़ है ये मैंने वहाँ देखी कि दिल्ली एयरपोर्ट के वीआईपी लाउंज में वो ज़बरदस्ती मुझे पढ़ाना चाहता था कि वो है।
और बाकी वो जो मैं who is who कह रहा हूँ, तो इस अखबार में जो भी छपता है उसकी कटिंग पूरे दिन सर्कुलेट होती है। आईएएस ग्रुप से मैं जुड़ा हुआ हूँ, जैसे आईएएस एसोसिएशन का और सबका और दूसरे ऑफिशियल ग्रुप्स का, तो उनमें सुबह जो भी खबर आती है कोई ना कोई एक सीनियर बंदा उस खबर को उसमें डाल देता है और फिर वो पूरे दिन उसी में चलती रहती है, उसी में चलती रहती है और लोग बड़े चाव से उसको देखते हैं। अखबार किसी की तारीफ़ करता है तो उसको उस रूप में लेते हैं, उसको सुबह से कॉन्ग्रेचुलेशंस का ढेर लग जाता है, उसके घर फूल पहुंच जाते हैं। <laughs> और अगर अखबार किसी की हल्की सी खिंचाई कर देता है तो सब लोग सहम जाते हैं। तो ये जो इम्पैक्ट है एक अंग्रेज़ी अखबार का, क्योंकि ये हिंदी प्रदेश है बेसिकली, तो हिंदी प्रदेश में अंग्रेज़ी अखबार का इतना इम्पैक्ट मैंने पहली बार देखा है।
वेरी गुड।
और मैं खुद सुबह दस अखबार पढ़ता हूँ, उसमें दिल्ली वाले अंग्रेज़ी अखबार भी होते हैं, लेकिन उन अखबारों की जो फील, लुक एंड फील है, वो लुक एंड फील ऐसी होती है कि हाँ हेडलाइन देखी, पहला पेज देखा और फिर ठीक है चलो रखो दूसरा देखते हैं। ये ये अखबार पहला जिसके हर पन्ने को आदमी पलटता है, और ख़ास तौर पे जो सिटी फर्स्ट है <laughs> सिटी फर्स्ट का जो ग्लैमर है <laughs> उससे कोई अछूता नहीं है।
अखबार लाना एक किसी का नहीं।
जो अब मैं ज़्यादा नहीं है कह सकता, लेकिन देश के हु इज़ हु जो है वो भी सिटी फर्स्ट को पहले निकाल के बाहर पुल आउट करके देखते हैं, फिर उसके बाद बाकी अखबार पढ़ते हैं। नेचुरली हेडलाइन, और ये जो हेडलाइन के अलावा जो ये सेकंड फ्रंट जिसको आप कहते हो, ये लिखा हुआ है सेकंड फ्रंट, हेडलाइन तो है ही है, हेडलाइन के अलावा जो सेकंड फ्रंट है इसका भी अपना चार्म है, इसका भी अपना चार्म है।
ये हेडलाइन कितनी बढ़िया देखो बिल्कुल।
और सिटी फ्रंट के तो हमने भी खूब आनंद लिए। <laughs> कोई इवेंट हो, कोई बात हो, कोई सरकारी हो, तो हमारे सिंगल पॉइंट है, या तो अनीता जी को कह देते हैं या महेश जी को कह देते हैं, बस वहाँ डाल के छोड़ देते हैं, फिर वो अपने आप ट्रीटमेंट हो जाता है उसका। तो बहुत ही एफिशिएंट टीम है, और जितने भी लोग अपने कॉलम लिखते हैं और करते हैं, और ये भी मैं देख के हतप्रभ हूँ कि विश्व के हु इज़ हु लोग जो हैं उनके भी कॉलम इसमें आते हैं।
हाँ
अभी रिसेंटली मुझे बख्शी जी बता रहे थे, बहुत ही, हाँ, दीपक चोपड़ा जी का जो कॉलम है, नटवर सिंह जी का कॉलम है, Rajasthan के राज्यपाल उसमें लिखते हैं।
हाँ, हम्म,
तो ये बड़ा एक सम्मान की बात है कि एक इस तरह का अखबार, और ये मैं पुराने उसमें चला जाऊं, जिस वक्त ये अखबार दो महीने पुराना था, चार महीने पुराना था, उस समय भी लोग ये कहते थे कि ये दो महीने चार महीने नहीं, ये दस साल पुराना अखबार है। ये एक फीलिंग होती थी लोगों की कि ये दस साल पुराना अखबार है, ये इतना नया अखबार नहीं लगता है, इसका जो इम्पैक्ट है।
जैसे भारत ट्वेंटी फोर को जाते
जैसे भारत 24 चैनल को देख के लोग कहते हैं कि ये नया चैनल नहीं है, दस साल पुराना चैनल है।
हम्म,
तो ये सब चीज़ें, तो ये सब पूरा टीम से ही होता है। और मैं ऐसे ही अपने आप को भी जाहिर करना चाहता हूँ आपके सामने कि मेरा काम करने का अंदाज़ इस तरह का है कि जहाँ भी हम काम करते हैं वो एक परिवार की तरह काम करते हैं।
बस फिर परिवार में सब आ जाता है, सुख दुख ये वो शेयरिंग एवरीथिंग, वो फिर एक परिवार होता है। और परिवार के साथ ही हम ग्रो करते हैं, परिवार के साथ ही हम हंसते हैं, खेलते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो इसी भावना के साथ मैं अपेक्षा करूंगा आप सब मुझे उतना ही सहयोग देंगे जितना अब तक मिलता रहा। हालांकि he is chairman, लेकिन <laughs> वो सब ठीक है, लेकिन फंक्शन <laughs> नहीं, उसके माफ कीजिएगा, सिटी फर्स्ट के तो CEO भी आप ही हैं और मैनेजिंग एडिटर भी आप ही हैं।
मैं तो चेयरमैन खाली सिटी फेस्ट तक हूँ।
<laughs> फैशन और सिटी फर्स्ट मैंने छोड़ रखा है, <laughs> वो आप ही करेंगे। <laughs> तो खैर एक ये तो हंसी की बात हुई, लेकिन आपकी छत्र छाया में और हम सब, मैं समझता हूँ, बहुत ही बेहतर परफॉर्म करेंगे। और थोड़ा आपके पास समय की सीमा रहती थी क्योंकि दिल्ली भी और ट्रैवल भी इतना ज़्यादा है और बाकी बहुत जिम्मेदारियां हैं आपके। मेरे ख्याल मैं थोड़ा टाइम इसमें दे पाऊँगा, तो हम कुछ इसमें नई चीज़ें भी करेंगे और एक थोड़ा और आकर्षण पैदा करेंगे लोगों का इस अखबार के प्रति। तो आप सबका मुझे सहयोग मिलेगा तो हम आगे मिल करके साथ साथ चल के बहुत दूर तक जाएंगे। Thank you so much, thank you.
Sir, मेरा एक ग्रुप, एक बार कैमरास ऑफ कर।
तो देखिए, हम आगे मिलकर साथ साथ बहुत दूर तक जाएंगे। pawan arora ने अपने विजन को भी साफ किया है, साथ ही साथ पूरे परिवार के साथ अब खुशियां बांटी जा रही है, खुशियां मनाई जा रही है और पूरी टीम इस वक्त यहां पर दफ्तर में मौजूद है जो कि स्वागत उनका कर रहे हैं। दफ्तर की तस्वीरें, pawan arora का स्वागत किया गया है, केक कटिंग हो रही है और हर एक सदस्य pawan arora को बधाई दे रहा है। केक कटिंग के साथ सेलिब्रेट किया जा रहा है और ये गौरवान्वित करने वाला पल हर एक सदस्य के लिए। हर एक सदस्य में खुशी है, खुशी का माहौल चारों तरफ और हर कोई बधाई दे रहा है। और जिस तरह से उन्होंने कहा भी कि सभी को साथ लेकर चलना है और बुलंदियों को छूना है। खासियत ये कि जिस तरीके से वो तुरंत निर्णय लेते हैं, विजन एकदम साफ है कि बुलंदियों को छूना है और इसी विजन के साथ, इसी उद्देश्य के साथ नई पारी की शुरुआत मीडिया से pawan arora ने कर दी है।
एक दूसरे को केक खिलाकर, मुंह मीठा कराकर बधाई दी जा रही है और हर एक चेहरा आपको खुश नजर आ रहा है और साथ ही साथ एक नई ऊर्जा का संचार खुद में महसूस कर रहा है। और जिस कार्य के लिए pawan arora जाने जाते हैं, बेहतर कार्य के लिए बिना रुके बिना थके निरंतर कार्य करना उनकी कार्यशैली रही है। और उन्होंने कहा भी था कि जीवन इसी तरीके से निरंतर चलने का नाम है। हमें मेहनत करनी है, दिन रात काम करना है और उपलब्धियों को हासिल।